आज अलग अंदाज में दिखी प्रियंका वाडरा गांधी उन्होंने अनेक सवाल पूछे आईए आपको सिधे सुनाते हैं उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए क्या कुछ कहा यह पहला मोका है जब वह जनता से रूबरू हो रही है राहूल गांधी को दो वर्स की सजा मिलने के बाद पहली बार वो जनता से मिल रही हैं अब बोलू इजाज़त है मेरे यूपी के भाईयों बोलने दो देखिए यहां पे बैठे हुए मेरे मन में एक पुरानी बात आई 32 साल पुरानी बात है मैं 1991 की बात है मेरे पिता की शव यात्रा तीन मूर्थी भवन से निकल रही थी अपनी वहां के साथ और अपने भाई के साथ हम एक गाड़ी में बैठे थे सामने भारतिय सेना की एक ट्रक थी फूलों से लदी हुई थी उसके उपर मेरे पिताजी का शव था थोड़ी देर काफिला चला पांच-दस मिन्ट चला फिर राहुल कहने लगे मैं उतरना चाहता हूँ तो माने मना किया उस समय सुरक्षा का भी बहुत उठा तो माने का नहीं तुम उतर नहीं सकते राहुल ने जिद की नहीं मैं उतरूंगा मैंने मां से का मां उतरने दो राहुल गारी से उतरा उस सेना की ट्रक के पीछे खड़ा होके चलने लगा और तीन मूरती से लेके कड़ी धोप में अपने पिता के जनाजे के पीछे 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 पैदल चलते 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 यहाँ पहुंचा इस जगे से कुछ 400-500 गस दूर यहाँ पर मेरे शहीद पिता के अंतिम संस्कार मेरे भाई ने किये कि सुनिए कि वो चित्र मेरे दिमाग में अभी भी है मेरे मन में है कि मेरे पिता का शव इस तिरंगे जंडे में लपेटा गया था इस तिरंगे के नीचे मेरे मेरे पिता का शव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहा है उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद में किया जाता है उस शहीद के एक बेटे को आप देश द्रोही कहते हैं आप मीर जाफर कहते हैं उसकी आप मा का अपमान करते हैं आपके मंदरी मेरी मा का अपमान भरी संसन में करते हैं आपके एक मुख्य मंत्री कहते हैं कि राहुल गांदी को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है आपके प्रधान मंत्री आपके प्रधान मंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नहरू नाम को इस्तिमाल क्यों नहीं करता पूरे परिवार का अपमान करते हैं कश्मीरी पड़ित समाज के रिवास का अपमान करते हैं जिसके तहट एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है परिवार की परमपरा को आगे बढ़ाता है लेकिन आप पर कोई मुकदमा नहीं होता आपको दो साल की कोई सजा नहीं मिलती आपको जेल की सजा नहीं मिलती आपको संसत से कोई बाहर नहीं निकालता आपको मना नहीं करता कि आठ सालों के लिए आप चुनाओं नहीं लड़ सकते क्यों? मैं पूछना चाहती हूं क्यों? आज तक हम चुप रहे हैं हमारे परिवार का अपमान करते गए, करते गए, करते गए मेरे भाई ने क्या कहा संसद में वो मोदी जी के पास गए और उनसे गले लगे मेरे भाई ने कहा मैं आपसे नफरत नहीं करता हूँ मेरे दिल में आपके लिए कोई नफरत नहीं है हमारी विचारधारा अलग है लेकिन हमारी नफरत की विचारधारा नहीं है तो मैं पूछना चाहती हूँ एक आदमी का कितना अपमान करोगे कितना अपमान करोगे क्या यही है इस देश की परंपरा आप परिवारवादी कहते हैं तो भगवान राम कौन थे भगवान राम को बनवास में भेजा गया उन्होंने अपने परिवार अपनी धर्ती के प्रती अपना धर्म निभाया क्या भगवान राम परिवारवादी थे क्या पांडव परिवारवादी थे कि वो अपने परिवार की संस्कारों के लिए लड़े और हमें क्या शर्मानी चाहिए कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए कि इस जंडे में उनका खून है इस धर्ती में उनका खून है इस देश के लोकतंत्र को मेरे परिवार के खूनने सीचा है और जो सोचता है जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे, हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर हम पे छापे मार कर हमसे कुछ भी करते हमको हमें डराएंगे वो घलत सुचते हैं हम डरने वाले नहीं हैं हम और मजबूती से लड़ेंगे हम इस देश के लोक तंत्र के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है इस देश के लोक तंत्र को इसकी नीव कॉंग्रेस पार्टी के महान महापुरुषों ने की डाली है कॉंग्रेस पार्टी लड़ी इस देश की अजादी के लिए और आज भी इस देश की अजादी के लिए ही लड़ रही है कभी-कभी मैं सोचती हूँ मुझे समझ में नहीं आता कि पब्लिक क्या सोच रही है क्या देख नहीं रही है क्या हो रहा है क्या आपको दिख नहीं रहा है कि आपकी सारी संपत्ति लूटी जा रही है एक आदमी को दी जा रही है गिने चुने उद्योग पत्यों को सब कुछ दिया जा रहा है किसकी संपत्ति है ये राहुल गांधी की संपत्ति है ये आपकी संपती है ये PSU किसके हैं किसके लिए बनाएं गए आपके लिए बनाएं गए जो ऐसे एक के बाद एक इनको बेचे जा रहे हैं दिये जा रहे है इसी से तो आपका रोजगार आता है छोटे उद्योगों से छोटे व्यापारियों से आपका रोजगार आता है किसी बड़े अडानी से नहीं आता रोजगार नहीं देते छीन दें आपका रोजगार तो आप समझ क्यों नहीं पा रहे हैं आप गैस के सिलिंडर के लिए हजार रुपे दे रहे हैं और यहां आपकी सारी संपत्ती किसी को सौ्पी जा रही है proud गांधी जी ने क्या कहा अरे कौन सा इतना बड़ा जुर्म कर लिया कि आप से दो सवाल पूछ लिए कि जवाब नहीं दे पाए न mineral है और जो हर्पारी होते हैं इतानशाफ होते हैं क्या करते जब सवालों का जवाब नहीं दे पाते तो पूरी सत्ता को लेकर जनता को दबाने की कोशिश करते हैं, जो सवाल उठाता है उसको दबाने की कोशिश करते हैं, आपने कभी सोचा है, आखे खोलिए, आपने कभी सोचा है कि ये पूरी सरकार, ये सारे मंत्री, ये सारे सांसद एक आदमी को बचाने की क्यों इतनी कोशिश कर रहे हैं इस अडानी में है क्या कि इसको आप सारी संपती दे रहे हो देश की बीसो हजारो क्रोड शेल कंपनियों में इनकी है और आप इन पर इंक्वाइरी नहीं कर सकते यह अडानी है कौन कि आप सब उनका नाम उठते ही बुखला जाते हैं और उनके उनको बचाने में लग जाते हैं देखिए आप इस देश के देशवासी हैं यह देश आपका है यह लड़ाई आपकी है आज तमाम नौजवान बेरोजगार क्यों है हम इस्तिहार तो देख रहे हैं वोडिंग देख रहे हैं मदर ओफ डिमोक्रिसी लिखा है कहते हैं कि हमारी अर्थ के वरस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है तो इतने नौजवान बेरोजगार क्यों है तो जहां जहां हम जाते हैं बेरोजगार नौजवान क्यों दिखते हैं इतनी महंगाई क्यों है इतनी महंगाई क्यों है क्या आप इतने बड़े काम कर सकते हो लेकिन एक गैस सिलिंडर का दाम कम नहीं कर सकते आप छोटे व्यापारियों की मदद नहीं कर सकते आप रोजगार नहीं बनवा सकते तो फिर आपकी सरकार किस काम की है लोगों को दबाने के लिए है या अडानी जी को आगे बढ़ाने के लिए है तो आज ये समय आ गया है कि हमें गंभीरता से सोचना पड़ेगा ये सरकार पूरी कोशिश करती है कि आपका ध्यान भटकाया जाए अब आप सोचिए कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक आदमी चला उसके साथ लाखों लोग चले क्या पैगाम लेके चला किस लिए चला उसके दिल में क्या भावना थी कि लाखों लोग देश भर से उससे जुड़के चले समता एकता की भावना थी आज आपके सारी मीडिया आपके सारे मंत्री आपके सारे सांसद आपके सारे कारे करता कह रहे कि राहुल जी ने विदेश जाकर देश का अपमान किया राहुल जी ने एक वर्ग का अपमान किया क्या एक आदमी जो कन्या कुमारी से लेकर पांच हजार किलो मीटर कश्मीर तक चलके ये रोज रोज कहता है कि इस देश को एक होना चाहिए सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए क्या ये आदमी देश का अपमान कर सकता है क्या ये आदमी एक वर्ग का अपमान कर सकता है तो ये आदमी क्या कर रहा है ये आपकी आवाज उठा रहा है ये क्या कह रहा है कह रहा है कि गरीबों को अपना हक दो नौजवानों को अपना हक दो महिलाओं को अपना हक दो यहीं तो कह रहा है और हक क्या है हक यह है कि जो आपका है वो आपके हाथों में जाना चाहिए किसी बड़े उद्योगवती के हाथ में नहीं जो प्रदान मंत्री जी के मित्र है यह है आपका हक उसी हक की लड़ाई लड़ रहा है तो आप समझे ये एक इंसान की बात नहीं है ये एक राहुल गांदी की बात नहीं है ये पूरे देश की बात है जब हम कहते हैं लोकतंत्र को बचाना है तो हम किस बात की इतको बचाने की कह रहे हैं क्या कह रहे हैं हम लोक तंत्र क्या होता है खुल के जवाब मांगो सवाल उठाओ यही तो लोक तंत्र है कि आपको कोई आपत्ती है कोई समस्या है आप किसी के पास जाकर अपना हक मांग सकते हैं आप कह सकते हैं हमारे लिए यह क्यों नहीं किया इत्नी महेंगाई क्यों है हमारे लिए रोजगार क्यों नहीं बनाए लेकिन आज यही एक काप से छीना जा रहा है और आपका द्यार इधर उधर भटकाया जाता है और इतनी चीजों को प्येलाया जाता है जुर्क लेकर आप सोचिए राहुल गांधी दुनिया के सबसे दो सबसे बड़े जो शिक्षा के संस्थाने वहां से पढ़के आए हैं हारवर्ड और केमरिज की उनकी डिग्री है केमरिज से उनोंने एकनॉमिक्स में मास्टर्स डिग्री एमफिल डिग्री उनको मिली आप उसको पपू बनाते हैं पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों डिग्री आपने देखी नहीं सचाई आपने देखा नहीं उनको पपू बना दिया फिर पता चला कि ये तो पप्फू ही नहीं इसके साथ तो लाखों लोग चल रहे हैं ये इमांदार भी है ये सब बातों को समझता भी है ये जनता के बीच जा रहा है जनता की समस्याओं को सुन रहा है जनता इसके साथ चली जा रही है तो घबरा गए घबरा गए कि राहुल गांधी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं है क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कंप्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चैरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापिस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांधी के संसद में अडानी के भाशन देने के एक हफ़ते बाद एक हफ़ते बाद वो आदमी वापिस जाता है कहता है केस खुल दिए सुन लीजी अब हम तैयार है एक महीने के अंदर अंदर जज कह देते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा मिलेगी आपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि जेल में दसों साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती ये तो सुनवाई भी फटते हो गई जजमेंट भी फटते हो गई सजा भी फटते हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए यह चुनाओ नहीं लड़ सकते संसद से बाहर कर देंगे इनको वावा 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 बहुत धहर्य है आपमे अरे कायर है कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझे पर लगा दो केस मुझे पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचा ही यह है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है अहंकारी है कि अहंकारी राजा को यह देश पहचानता है मेरे परिवार ने मुझे एक चीज सिखाई है कि यह देश दिल से बोलता है और दिल से सुनता है यह देश सचाई को पहचानता है और मैं जानती हूँ कि आज वो दिन है जब से सारा कुछ बदलने लगेगा मेरे मीडियो के साथियों मैं आप से कहना चाहती हूँ बहुत हो गया है बहुत हो गया है मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाव है मैं जानती हूँ कि आपको लाइन भेजी जाती है कि आज आपको यह कहना है आज आपको यह लिखना है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज लोक तंत्र खत्रे में है अगर सरकार सवाल उठाने वाले को आठ सालों के लिए संसद से निकाल सकती है अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाव लड़ने की ही अजासत नहीं है तो बहुत गरबढ है बहुत गलत हो रहा है और ये लोक तंत्र के लिए ठीक नहीं है ये इस देश के लिए ठीक नहीं है जब आप पत्रकार बने शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए तो आपके दिल में भी ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूँगा मैं सच्चाई बोलूंगी आज आप बोल नहीं पा रहे हैं हिम्मत करिए खड़े हो जाईए आप भी और जैसे खड़गे जी ने कहा कि तमाम पार्टियों ने आज अपनी आवाज उठाई है उनका हम सब धन्यवाद देते हैं और हमें हम सबको एक होना पड़ेगा इसलिए होना पड़ेगा क्योंकि आज ये देश खत्रे में है आज इस देश की सारी संपत्ती एक आदमी को सौपी जा रही है और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सरकार खड़ी हो जाती है बहुत गलत हो रहा है अगर आज मेरे भाईयों और बहनों आप इसको पहचान नहीं पाएंगे तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देंगे इसलिए यहां खड़े हुए महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गज़दूर खड़े हुए मैं आपको याद दिलाती हूँ कि कि कितनों ने इस देश के लिए अपना खून बहाया है कितनों ने इस देश की धर्ती इस देश की आजादी के लिए अपना खून बहाया है यह अफसर हैं यहां तैनात खड़े हैं इसी तरह से इनके भाई सरहत पे खड़े होते हैं हमारे लिए आज भी अपना खून बहा रहे हैं क्या इसके लिए क्या डानी जी के लिए कि अपने देश के किसान के लिए अपने देश के गरीब के लिए अपने देश के छोटे व्यापारियों के लिए महिलाओं के लिए अपने बच्चों के भविश्य के लिए हम सब अपनी जान देने के लिए तयार हैं तो मैं आपसे आग्रे करती हूँ, मेरे देशवासियों, आखे खोल लो, समय आ गया है, डरो मत, राहुल गांदी के शब्दों में डरो मत, इनका सामना करने का समय आ गया है, जुट हो जाओ, सामना करो, इस देश की सच्चाई को उभारो, इस देश की एकता को बनाए रखो, और इस देश को आगे बढ़ाओ, जैहिंद, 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 अपने आसपास से लेकर देश दुनिया की प्रमुक समाचारों के लिए सब्सक्राइब करें, निउज 69 भारत, हमेशा आपके साथ, सच के साथ, सच परबाद.